नमस्कार किसान साथियों, मेरा नाम जतिन गजेरा, गांव धुंधोरा जी, जिला जामनगर, गुजरात से। मैं आपको Waste decomposer के बारे में बताना चाहता हूँ। गाजियाबाद यूनिवर्सिटी डॉक्टर किशन चंद्र जी ने जो बनाया है, किसानों के लिए संजीवनी है। पिछले साल एक एकड़ में मैंने प्रयोग किया था, बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। तो इस बार पूरी खेती उससे ही करने की सोची है। सभी प्रोडक्ट्स मैंने बनाए हैं, आपको बताता हूँ। ये मदर कल्चर है और यहाँ से मेरा सारा पानी खेत में जाता है। ये पाँच हज़ार लीटर का टैंक है, ये दो हज़ार लीटर का इसमें भी बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। और ये पत्थरों का जूस है, जैसा डॉक्टर साहब ने बताया, सारे के सारे पत्थर कई तरह के इसमें रखे हुए हैं और फिर डीकंपोजर का गोल रख दिया। इस वाल से निकाला जा सकता है। बीस दिन के बाद एक बार निकाल के ये पूरा केरबा भर लिया है और दोबारा डाल दिया है इसमें डीकंपोजर। ये ये घोड़े की लीद इसमें, जैसा डॉक्टर साहब ने बताया था, ये घोड़े की लीद है। आज दस दिन हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये इसमें बकरी की एडी है, ये भी आप देख सकते हैं। इसको भी दस बारह दिन हुए हैं। ये नील गाय का गोबर इसमें, इसकी पोटली डूब गई है, इसमें इस डोरी पे अटकी हुई है। ये कपास है। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया है माइक्रो न्यूट्रिएंट, तो इस ड्रम में माइक्रो न्यूट्रिएंट है, ये देख सकते हैं आप। अगली साल, पिछले साल एक एकड़ में मैंने ज्वार में प्रयोग किया था, बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, तो इस बार ये सब बनाया है। ये पत्तियों का जूस है, आँख, नीम, धतूरा और कांग्रेस ग्रास, वैसे कई प्रकार की वनस्पतियाँ जो गाय भैंस नहीं खाती। और ये नीम की फली से छाँव में बनाने का, जैसा डॉक्टर साहब ने बताया था, ये नीम की फली से छाँव में बनाया हुआ वो नीम का, इसमें कंपोजर डाल के मिक्सी में पीस के नीम की फली को वो है, कीटनाशक है और नीम अर्क बन जाता है। ये मूंगफली बोई है, एक महीना हो गया, बारिश की बहुत कमी है। बुआई के बाद एक बूंद भी बारिश नहीं हुई है, बारिश की बहुत ज़रूरत है। आज ऐसा लगता है हो जाएगी। ये सब्जियां बोई है सब। अभी एक बेल चढ़ाने के लिए मैं खोद रहा था गड्ढा तो उसमें से बहुत सारे केचुए निकले जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये देखिए, ये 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 एक केचुआ, ऐसे बहुत सारे निकले थे। मैं मोबाइल लेने गया तो वापस चले गए। छोटे छोटे तो बहुत है। अभी पिछले साल इसमें दो या तीन सिंचाई हुई थी। इस मूंगफली में अभी एक भी सिंचाई नहीं हुई करने की है। जब बारिश हो, कुएँ में पानी आ जाए और जब सिंचाई होगी तो इसमें डीकंपोजर होगी। लेकिन डॉक्टर साहब से ये पूछना चाहता हूँ, इस साल मैंने इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट का बीजोपचार किया हुआ है, लेकिन फिर भी ये देखिए कुछ कुछ जो प्लांट्स है वो ऐसे ही सूख गए हैं। ये बता दूँ कि इसमें अभी भी एक भी सिंचाई Waste decomposer वाली एक भी सिंचाई अभी नहीं आई है। पिछले साल जब मैंने केमिकल फ़ार्मिंग करता था, तब इसमें बायर का गोचों से बीज उपचार करता था, तब भी ये प्रॉब्लम तो तब भी रहता था। ये इसका क्या करे, ये आप रुपया बताइए, मूंगफली है। और इससे आगे उड़द बोए हुए हैं। बारिश की वजह से अभी इसका ग्रोथ नहीं हो सका है, बारिश की बहुत कमी है। तो कृपया किसानों से मैं कहना चाहता हूँ, ये बहुत अच्छा एक जैविक खेती की सिस्टम है। पूरा चैनल कृष्ण चंद्र जी यूट्यूब पे सब बताते रहते हैं, आप इसका इस्तेमाल कीजिए। क्या केचुए निकले हैं अभी, हाँ मैं दिखाता हूँ, वो खोदता था तो केचुए में मोबाइल लेने गया तो सारे केचुए इधर उधर हो गए थे। ये देखिए, ये छोटे छोटे, ये देखिए, हाँ ये देखिए, ये कितने सारे केचुए हो गए हैं। अभी तो इसमें इस जगह पे पिछले साल तीन चार सिंचाई ही आई थी Waste decomposer वाली, एक हज़ार लीटर पर एकड़, लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा इतना एरिया जो केचुओं से भर गया है। ये देखिए। अच्छा दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भवानी।